कि अज़े लो गुड मॉर्निंग और विल्कम बैक तो मैं अधर नीव लोग आज हमको जाने का ट्रेकिंग के लिए ट्रेकिंग का लोकेशन है ताहूली पीक यह आया बदला पूर अंबरनाच साइड में यहां से जाते जाते वन इंडा हाफ और लगेगा क्योंकि 38 किलो मेट अधर से कोई बतने चला लेंगे एक लॉंग रैड भी हो जाएगा और आधी यह बोट टाइम से प्लान कर रहा था कि ट्रेक को जाते ट्रेक को जाते पर हम लोग इसके बीच में भी उसने ट्रेक का प्लान किया था प्रबाल गड़ का तभी हम लोग जाने पाए में को घर लोग अलाओड नहीं किया क्योंकि जब फर्स्ट ट्रेक को गया था तभी मैं गिर के हाथ सुजा के आया था उस वज़े से में को घर वाले छोड़ रहे ने थे पर यह लोकेशन अच्छी थी में को जाना था तो घर वाले भी मान गए पहले जब हम लोग ट्रेक को जाते थ पर अभी ग्रूब बड़ा हो गया देखते देखते दस लोग हो गया अभी और सब अभी आधी के दर मिलने अले तो फट-फट निकलते उसके दर मिलते और निकलते ट्रेक के लिए अभी कुछ बजरे पाच क्या लिट्रेली शांती है आके 10-15 मिनिट हो गया क्योंकि मैं इंट्रो शूट कर रहा था था थो थोड़ा सा लेट हो गया पर तभी कोई नहीं था अभी लोग आना चालो हो गया पर ध्यान से सुनोगे तो बड्स की क्या मस्तावाज आ रही है कितनी शांती है सब लोग जॉगिंग वगिरा आना स्टार्ट हो गया चाही इस इंपोर्टेंट विले चाही फिर ट्रेक के लिए कितना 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 अब हम फोड़ा सा पेटरोल कम लग रहा था पूरे रस्ते में देखा चिदर में मिल रहा था पर बेटर्णी इसांग जाने का रही अपने को पूरा उल्डा डारेक्शन खाने में जाने का था कि फिलट पपी पेट्रैल पंप था उधर से भरा है नहीं ठोड़े स्पीड में से बलक्षे तिर आगे रस्ते में किजर भी पेट्रल नहीं है अब धी जाकि यह पेट्रल बम मिला पूछ से पुछ से पता चला कि है आगे एक पेट्रल पॉंप है जब यह साइड में पूरा फॉग हो गए और यह पेट्रल बम पहली बार देखा में यह नाम से मतलब पूरा पूरा फॉग है ऐसा लग रहा है गाओ आगया फॉचियह में क्या व ठाइड झाल मत्मजार क्या पोग है विड़ा है झाल आर फोग के वाई रस्तायन घिक रहा है मजार है झाल झाल स्कूटी से आने का एक फायदा हो गया, अभी हम लोग साथ में निकलेते हैं, पर वो लोग ने थोड़ा सा अलग रस्ता ले लिया तो वो लोग को लंबा पड़ गया, और हम लोग अभी पूझ भी गये लोकेशन पर, अपने को जाना है इधर ही किदर, तो अभी पता ने करने के बाद ट्रेकिंग चालू करेंगे पर लोकेशन तो एक नंबर है भाई अच्छी जगा डुंडा आधी ट्रेक स्टार्ट हो गया है अभी इधर तो हम लोग पहले ही पोज गयते आधा घंटा पहले पर यह लोग कार से आ रहे ते यह लोग को कोई अंकल ने बोल दिया क कि यूटन लेकर कुछ दूसरे रस्ते पर भेज दिया फिर वह लोग को लेने के लिए हम लोग मीचे गए बहुत टाइम उद्धर वेस्ट हो गया देखते देखते अभी साढ़े आड़ बच गया अभी सब लोग आ गया अभी ट्रेक स्टार्ट हो गया अभी आगे मिलते ह हम लोग जब भी आये थे फॉक बहुत कम ता अभी जैसे जैसे लेट हो रहा है ऐसे वैसे फॉक बढ़ते जा रहा है अच्छा है धूप नहीं है लोकेशन तो बहुत अच्छा है मतलब रास्ता भी बहुत अच्छा है जो पहले जो ट्रेकिंग लेकेते उसके मुताबले में तो अच्छा है और बाजू में पानी घाशी सब है अपने इधर जली चलो काटी बाई जला परेगा कषण अब भी इसने साप तो देख लिया अब शिदि लंबा था और काला था बस पाली मीशे पाली में यह ने जाज आढ़े हैं अब अब कर दो को बोसुमने कि तोह टो से शुमने कुछ मेंरे ठीजी है अज्डिसह जलृफ ता कर दूता है बेंहे तौ कि प्षेथ रश्ता नहीं है रास्ता दो है बराबर है पर इतने जाढ में पानी लगाए कि ही जूटवी में सब जगे पर पानी भर गया आग्या रास्ता लेप हो हान उतल juvenile ये कर दो कर दो तो भाई स्टार्ट कि दर से के वो ही नहीं दिख रहा है और इंडिंग भी नहीं दिख रहा है जाल असम्पलर ट्रेक ट्रेक तो पुरा नहीं हो पाया पर जितना चड़े तो उतना वर्ष था पर इधर वाटरफॉल के दर आके बेढ़ गए अब यह खाते और निकलते अब यह जो जाड़ दिख रहे हम लोग उदर तक चड़े उसके बाद से बहुत जगाए पाई नहीं मिल रहा था कि इधर से चड़ने के लिए अब यह बहुत हालत खराब है और मेरे जूते फड़ गया और मैं बेर कुछ का खुमी रहा हूं उदर से लेगे इधर तक हालत भूत हम लोग वो ट्रेक खतम करके कुछ पाच या साड़े पाच बज़े निकले फिर उदर से मैंने सुबह से कुछ खाया नेता सिर्फ थोड़ा सा पानी और एक ग्लास चाही पिया था वो भी यह उले में घाय घाय में सुबह साड़े चार बज़े निकले थे तो फिर भी देखते देखते पाच बज़ गया पर कोई बात नहीं पर मेरे को लगा वो ट्रेक वर्थ रहेगा पर कुछ वर्थ नहीं है मतला बिगदम वर्ष ट्रेक था यह अभी का जित्ते भी ट्रेक देखेगा ना वह इसाल गड़ वह सब तो कही ल सब जगे पर काटे गुश गये में को तो बिल्कुल भी अच्छा ने लगा फिर उदर से मेरे को वाशी आने का था थोड़ा सा काम था उस वज़े से मैं फटफट निकला और हम लोग सब लोग थोड़ा सा खाने क्ले गए थे उदर यह कौन सा तो ढाबा था तब लोग खा निव शोपे वाशी में यह है सेक्टर 15-16 में आपको गौगल लेंसेश चश्मा अगर कुछ भी चाहिए रहेगा तो आप आके ले सकते और और वह घाय घाय के चक्कर में मैं अपना कैप और चार्जर का वायर और मेरा बैग तीनों गाड़ी में बुल गया अभी वो लेने भी जाना है अभी मेरे को देख सकते में को कितना नीम दा रहा है एकदम से मेरे आई बॉल्स का यह हो गया पर कोई बात नहीं एक दिन के लिए चलता है मज़ा भी आया उधर वाटरफॉल जो था उधर मस थोड़ा सा अच्छा लगा बाकी पूरा ट्रेक ए है अभी फट फट इधर से निकलते हैं और वो बैग वगेरा सब लेने जाते हैं झाल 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 अभी बैग चार्जर और कैप सब ले लिया है अभी बहुत भूट लग रहा है सुवए से कुछ खाया नहीं है अभी जाके पट-पट खाना खाना है और सोना है बहुत मुहिंदार ही है बहुत पेरने जवाब दे दिया है बस हो गया बस आज का यह व्लॉग इधर ही एंड करते हैं अगर कुछ भी अच्छा लगा रहेगा लिवा लाइक शेडिट इस प्रेंड दो सब्सक्राइब मिलते नेक्स लोग में तभी तक कि लिए टाटा वाइबाई बोलने भी नहीं जम राहे पर कोई बात नहीं डू सब्सक्राइब यार लाट शेट मिलते नेक्स झाल, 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 झाल